नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। Madhya Pradesh के धार जिले में मानवता को शर्मसार करने वाला मामला सामने आया है। यहाँ एक महिला को डायन समझकर, डायन होने के शक में उसे जमकर पीटा गया। उसके बाद उसे निर्वस्त्र कर बाल पकड़कर घसीटा गया। इस हैवानियत भरे मामले में पुलिस ने चार आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया। तीन की गिरफ्तारी भी हो चुकी है और हैरानी की बात यह है कि इस घटना के दौरान आसपास खड़े लोगों में से किसी का भी दिल नहीं पसीजा। उल्टा लोगों ने घटना का वीडियो बनाकर वायरल कर दिया, जो अब संज्ञान में आया है पुलिस के और पुलिस इस मामले में कार्रवाई कर रही है। महिला उत्पीड़न की यह घटना मांडवी गांव की 5 अक्टूबर की रात की है। एसपी धार आदित्य प्रताप सिंह ने कहा कि महिला के साथ गलत व्यवहार किया गया। घटना का पता चलते ही मनावर थाना पुलिस ने तुरंत कार्रवाई की। पुलिस ने बताया कि मामले की गंभीरता को देखते हुए चार लोगों पर विभिन्न धाराओं में प्रकरण दर्ज कर लिया गया है। इनमें से तीन को गिरफ्तार कर लिया गया है, एक आरोपी फरार है। मामला कुछ यूं है कि आरोपियों के घर वाले अक्सर बीमार रहते थे। उन्होंने उनका इलाज कई जगह करवाया, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। इस बीच किसी ने इनसे कह दिया कि पीड़ित महिला डायन है, उसकी वजह से घर वाले ठीक नहीं हो पा रहे। इसके बाद चारों आरोपी 5 अक्टूबर की रात महिला के घर में घुसे और उस पर टूट पड़े। आरोपियों ने बड़ी ही बर्बरता से महिला को पीटा। इसके बाद आरोपी महिला को बालों से घसीटकर घर से बाहर लाए, उसके कपड़े उतार दिए और फिर जमकर पीटा। महिला गिड़गिड़ाती रही, लेकिन किसी के दिल में दया तक नहीं आई। ये पहली बार नहीं हुआ है जब Madhya Pradesh में बर्बरता की कोई खबर उजागर हुई हो। कुछ दिन पहले ही Madhya Pradesh के गांव में ही गांव वालों ने एक प्रेमी जोड़े को तालिबानी सजा दी। ग्रामीणों ने एक प्रेमी जोड़े और उनकी सहयोगी नाबालिग लड़की को खुद ही सजा देते हुए उनके साथ पहले जमकर मारपीट की, बाद में उनके गले में टायर डालकर गांव भर में घुमाया। घटना का वीडियो सामने आने के बाद पुलिस ने पांच लोगों को पांच लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया, जिनमें से तीन लोगों को गिरफ्तार किया और बाकी दो की तलाश जारी है। युवती अपने प्रेमी के साथ भाग गई थी और इससे उसके परिजन नाराज हो गए थे, इसलिए उनके मिलने पर जो परिजन थे उन्होंने ऐसी बर्बरता की। महिलाओं के लिए, उनकी सुरक्षा के लिए कई कानून बने हैं, पर क्या वाकई इन कानून का उपयोग महिलाएं कर पाती हैं? सामाजिक तौर पर महिलाओं को त्याग, सहनशीलता व शर्मीलेपन का ताज पहनाया जाता है, जिसके भार से दबी महिला कई बार जानकारी होते हुए भी इन कानूनों का उपयोग नहीं कर पाती। तो ग्रामीण क्षेत्रों में तो महिलाएं इन कानूनों से अनजान होती हैं, उनकी दुनिया उनके घर तक ही सीमित रहती है। धार में हुई यह घटना यह बतलाती है कि समाज कितना क्रूर होता जा रहा है। महिला के डायन होने के शक पर उसे निर्वस्त्र कर बाहर घुमाया जाए, बहुत ही शर्मसार करता है।
सवाल है कि क्या इसी तरह ग्रामीण क्षेत्रों से महिलाओं और बेटियों को आगे बढ़ाया जाएगा? क्या इसी तरह प्रशासन महिलाओं की रक्षा करेगा? क्योंकि इन सभी घटनाओं के बीच पुलिस और उनकी कार्रवाई पर भी सवाल खड़े होते हैं।